नमस्कार जूनियर्स, मेरा नाम है Aditya Sharma और आप देख रहे हैं Commerce Bhaiya. सर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं आईपी यूनिवर्सिटी के एक नए नोटिस की। आईपी यूनिवर्सिटी ने समर वेकेशन के रिगार्डिंग एक नोटिस निकाला है, तो इस सारे बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी प्रॉफिट और लॉस के। सर जैसे कि आप सभी को पता होगा कि जब जब आप लोगों का सेमेस्टर एंड होता है एंड सेमेस्टर एंड ही नहीं, आप लोगों का सेशन भी एंड होता है, सो हर सेशन के एंड होने पर आप लोगों को मिलती है एक समर वेकेशन। पिछले साल आप लोगों को समर वेकेशन के नाम पर बहुत ही कम छुट्टियां दी गई थी, बट इस साल आप लोगों को प्रॉपर एक महीने की छुट्टी दी जा रही है। और आईपी यूनिवर्सिटी ने जो आप लोगों का अकेडमिक कैलेंडर था पिछले साल का, मतलब जो आप लोगों के लिए निकाला गया था बहुत पहले अकेडमिक कैलेंडर, ऑलमोस्ट एक साल पहले जो अकेडमिक कैलेंडर आया था आप लोगों का, उसके अंदर समर वेकेशन की डेट ऑलरेडी दे रखी थी, जो मैंने आप लोगों को बहुत पहले ही बता दी थी आप लोगों की समर वेकेशन कब कब पड़ने वाली है। मेनली इसके अंदर आप लोगों की पूरी एक महीने की छुट्टी दी गई थी, जो कि थी आप लोगों की जुलाई के अंदर। वैसे तो समर वेकेशन आप लोगों की दो से ढाई महीने की पड़नी चाहिए, क्योंकि आप लोगों को इंटर्नशिप भी करनी होती है, सो वो आप लोगों का डेढ़ या फिर दो महीना भी काफ़ी होता है। बट आईपी यूनिवर्सिटी सिर्फ एक महीने की छुट्टी आप लोगों को दे रहा था। सो वो जो जुलाई की आप लोगों की छुट्टियाँ थी, इकतीस जुलाई तक आप लोगों की छुट्टियाँ पहले दे रखी थी, बट अब उसको आईपी यूनिवर्सिटी ने चेंज कर दिया है छब्बीस जुलाई तक ही। और ऐसा नहीं है कि आप लोगों की जो छुट्टियां हैं वो आप लोगों को कम मिल रही है, क्योंकि आईपी यूनिवर्सिटी ने प्रॉपरली चेंज करा है। पहले जो आप लोगों की छुट्टियां थी वो इकतीस जुलाई तक थी, अब आप लोगों की छुट्टियां मिल रही है सिर्फ और सिर्फ छब्बीस जुलाई तक। लेकिन हाँ, आप लोगों की जो डेट्स है जहां से छुट्टियां पड़नी थी वो डेट्स भी आप लोगों की प्रीपोन करी गई है। अगर लास्ट डेट को प्रीपोन करा गया तो पहले की डेट को भी प्रीपोन कर दिया गया है। सो वो है आप लोगों की चौबीस जून। चौबीस जून से अब आप लोगों की छुट्टियां पड़ जाएगी। और ये जो नोटिस आप लोगों को ऑफिशियल साइट के ऊपर आया है, ऑफिशियल साइट पर जो नोटिस आता है वो सारे ही कॉलेजेस भी मानते हैं और साथ ही साथ में आईपी यूनिवर्सिटी का मेन कैंपस भी मानता है। सो आप लोग ये मत मान के चलना भैया ये तो ऑफिशियल साइट पे आया, ये तो मेन कैंपस के लिए होगा सिर्फ और सिर्फ, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सारे कोर्सेज पे अप्लाइड है, सारे कॉलेजेस पे अप्लाइड है, सारे सेमेस्टर्स पे अप्लाइड है। सो आप लोग अगर आईपी यूनिवर्सिटी के ऑलरेडी स्टूडेंट हैं तो आप लोग मान के चलिए आप लोगों की जो समर वेकेशन है उसको थोड़ा सा प्रीपोन कर दिया गया, मतलब थोड़ा सा पहले ही कर दिया गया। मतलब आप लोग अब जो नया सेशन होगा, नया सेशन आप लोगों का कब से स्टार्ट होगा, नया सेशन अब आप लोगों का स्टार्ट होगा ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जुलाई से, मतलब छब्बीस जुलाई के बाद ही स्टार्ट होने वाला है। सो सत्ताईस जुलाई अट्ठाईस जुलाई से आप लोगों का नया सेशन स्टार्ट कर दिया जाएगा। आईपी यूनिवर्सिटी से रिगार्डिंग ऐसी और वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।